हेलो एवरीवन, नमस्कार आप सभी को, स्वागत है आप सभी का टेंथ साइंस में एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक आपके लिए, REFINING OF METALS। देखिएगा, मेटल्स की REFINING बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जो मेटल्स हमारे डेली लाइफ में यूज होते हैं, आयरन, कॉपर, एल्यूमिनियम, इन सबको हम कैसे बनाते हैं, कैसे रिफाइन करते हैं। देखिएगा, मैंने आप सभी को बताया था, सबसे पहले ये जो मेटल्स हैं हमें और की फॉर्म में मिलते हैं जो कि अर्थ के नीचे होते हैं, और मिनरल्स और की फॉर्म में मिलते हैं। वहाँ से हम इनको क्या करते हैं, माइनिंग कर लेते हैं इनकी, और माइनिंग करके इनको अर्थ से नीचे से हम निकाल लेते हैं। इसमें काफ़ी सारे इम्प्योरिटीज़ होंगी, जैसे मिट्टी वगैरह, मिट्टी भी मिली होगी। तो उसके बाद माइनिंग के बाद सबसे पहले इसको हम क्या कर लेते हैं, वॉशिंग कर लेते हैं। सबसे पहले वो जो और मिलेगा उसकी हम वॉशिंग कर लेते हैं। वॉशिंग के बाद मिट्टी वगैरह उससे अलग हो जाएगी। उसके बाद जो चीज़ बचेगी उसकी हम कर लेंगे हीटिंग, उसको गर्म करेंगे एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे। हीट करने के बाद कई सारे इम्प्योरिटीज़ उसकी दूर हो जाएंगी और फिर फर्दर प्रोसेसेस कई सारे करने पड़ते हैं। तो आज इसी तरीके के एक प्रोसेस के बारे में हम आपको बताएंगे जिसको कि हम बोलेंगे ELECTROLYTING REFINING। देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है electrolytic, electrolytic REFINING, electrolytic REFINING। ध्यान से समझिएगा। इलेक्ट्रोलिटिक का मतलब यहाँ पे हम इलेक्ट्रिसिटी को यूज करने वाले हैं REFINING में। देखिएगा कैसे यूज करेंगे। मान लीजिए इस तरीके की जो प्रोसेस है, इसमें हमने मान लिया कि हमारे पास ये कोई टैंक है, ये हमने मान लिया एक टैंक है और इसके अंदर हमने एसिड भरा हुआ है। इस टैंक के अंदर कौन सा एसिड है, जिस भी मेटल को रिफाइन करना है उसी का एसिड लेंगे। तो हम यहाँ पे लेंगे कॉपर सल्फेट। कॉपर को रिफाइन करना चाहेंगे तो कॉपर सल्फेट का हमने यहाँ पे सॉल्यूशन ले लिया, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे दो इस तरीके की इलेक्ट्रोड्स लेंगे, दो इलेक्ट्रोड लेंगे हम, एक इलेक्ट्रोड ये है और दूसरी इलेक्ट्रोड हम यहाँ पे लेंगे। तो दो इलेक्ट्रोड होंगी, एक को हम बोलेंगे कैथोड और एक को बोलेंगे हम एनोड। ध्यान रखिएगा, जो इम्प्योर मेटल है, जो इम्प्योर मेटल है हमारे पास, इम्प्योर मेटल, उसको हम बनाएंगे यहाँ पे आपका एनोड। और एक पतली सी स्ट्रिप यानी कि एक पतला सा तार ले लेंगे हम उसी मेटल का जो कि बिल्कुल प्योर फॉर्म में होगा, और इसको बना लेंगे हम आपका कैथोड।
देखिएगा डिटेल में आपको बताएंगे हमने क्या किया। यहाँ पे एक दो मेटल्स के पीसेज लिए, एक कैथोड और दूसरा एनोड। एनोड में एक्चुअली में क्या है, वो इम्प्योर मेटल है। मान लीजिए हमारे पास कॉपर की कॉपर मेटल है और उसके अंदर काफ़ी सारे इम्प्योरिटीज़ हैं। उन इम्प्योरिटीज़ को दूर करने के लिए हमने क्या किया, यहाँ पे इसको कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में डिप कर दिया, एनोड बना दिया इसको। और एक उसी मेटल का यानी कि कॉपर को प्योर करना चाहते हैं तो कॉपर का एक पतला सा तार ले लेंगे, बिल्कुल पतली सी स्ट्रिप, और उसको बना देंगे कैथोड। जिस मेटल को प्योर करना चाहते हैं उसी का सॉल्यूशन लेंगे, कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन है। और ये ध्यान रखना आपने एसिडिफाइड होगा, यानी कि एसिड के साथ रिएक्शन करके हमने इसको एसिडिफाई कर दिया, ठीक है। अब जब ऐसा करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इस एनोड और कैथोड को एक वायर के थ्रू, एक तार के थ्रू बैटरी से जोड़ देंगे। तो इस तरीके से हम यहाँ पे एक वायर लेंगे और यहाँ पे एक बैटरी लगाएंगे। ये बैटरी का पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनल और ये बैटरी का आपका पॉजिटिव टर्मिनल। ये बनेगा आपका एनोड और ये बन जाए, सॉरी, ये बनेगा आपका कैथोड और ये बन जाएगा आपका एनोड। और इस तरीके से हमने एक बैटरी लगा के इन दोनों एनोड और कैथोड को जोड़ दिया। जैसे ही जोड़ेंगे तो रिएक्शन शुरू हो जाएगी। रिएक्शन शुरू इस तरीके से होगी कि ये जो एनोड थी हमारे पास, जो इम्प्योर मेटल थी, इससे कॉपर आयंस रिलीज होने शुरू होंगे। कॉपर आयन मतलब सी you to positive ions यहाँ से रिलीज होना शुरू हो जाएंगे और धीरे धीरे जो इम्प्योर मेटल थी ये डिसइंटीग्रेट होती चली जाएगी और ये जो कॉपर आयंस थे इस इम्प्योर मेटल से जमा होते रहेंगे आपका इस तरफ, इम्प्योर मेटल से आपका इस कैथोड के ऊपर आते रहेंगे और यहाँ पे एक लेयर सी बनती चली जाएगी मेटल की। कहने का मतलब क्या होगा कि ये जो एनोड थी ये लगातार डिसइंटीग्रेट होती रहेगी, टूटती रहेगी और जो इम्प्योरिटीज़ थी इसके अंदर वो यहाँ नीचे जमा होती रहेंगी। सॉल्यूशन में इम्प्योरिटीज़ नीचे जमा होती रहेंगी। आपने ध्यान रखना है, जो भी इम्प्योरिटी थी एनोड में वो यहाँ पे नीचे जमा हो जाएंगी और जो भी प्योर मेटल थी वो आयंस की फॉर्म में इस कैथोड के ऊपर आ जाएगी। तो कुछ टाइम बाद हम ये देखेंगे कि ये जो जितनी भी इस एनोड, धीरे धीरे ये एनोड क्या होगी, ख़त्म हो जाएगी, डिसइंटीग्रेट हो जाएगी, क्योंकि इससे प्योर मेटल कैथोड के ऊपर चली जाएगी सी you to positive ion की फॉर्म में, और यहाँ पर जो भी इम्प्योरिटीज़ थी, जो भी इम्प्योरिटीज़ थी वो यहाँ पे नीचे जमा हो जाएंगी और यहाँ पे कैथोड पे हमें पूरी प्योर मेटल मिल जाएगी। तो ये एक तरीका था स्टूडेंट कि हमने ELECTROLYTIC REFINING, इलेक्ट्र बिजली लगा के, बैटरी को लगा के और किस तरीके से एक इम्प्योर METAL को हमने प्योर METAL में बदल लिया। तो इस तरीके से हम कॉपर की REFINING कर सकते हैं, प्योर METAL को हम यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। तो I hope student आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। आने वाले दिनों में हम और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स डिस्कस करेंगे मेटल्स की REFINING के ऊपर। तो स्टूडेंट प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, आपका अपना चैनल इसको सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट करके अपने डाउट पूछ सकते हैं। Thanks for the watching.